तो बताईए इस बार की लड़ाई तो आप उतार सड़ा हो नहीं रही आपकी पहले तो बहुत-बहुत शुक्री आपका कि आपने हम सब को यहां बुलाया और ये दिन मेरे लिए बहुत हमेशा मेरे जहन में रहेगा क्योंकि ये पूरे टूर्णामिंट में मैं वो कॉंट्रिवूशन नहीं कर पाया जो मैं करना चाहता था और एक समय पे मैंने रहूल भाई को भी बोला कि मैंने अपने आपको और टीम को दोनों को नहाई नहीं दिया अभी तक तो इन्होंने मुझे बोला कि जब situation आईगी तो मुझे भरोसा है कि तुम perform करोगे तो ये conversation हमारी हुई थी और जब हम खेलने भी गए तो मैंने पहले ही रोईत को बोला क्योंकि मेरा जैसे tournament गया था मुझे इतना confidence नहीं था अंदर जब मैं खेलने जा रहा था कि वैसी batting हो सकीगी जैसी मैं करना चाहता हूं तो जब हम खेलने गए मुझे पहले चार बॉलों में तीन चौके मिले तो मैंने इसको जाके बोला मैंने का यार ये क्या गेम है ये मतलब एक दिन ऐसे लगता है एक रन नहीं बनेगा और एक दिन आप जाते हैं और सब कुछ होने लगता है तो तो हाँ पर मुझे feel हुआ कि और especially जब हमारी victory गर गई कि वो situation में मुझे अपने आपको surrender करना है टीम के लिए क्या ज़रूरी है इस समय पे सिरफ वो ही मेरे focus में था और मुझे ऐसा feel हुआ कि वो मुझे उस zone में डाला गया अब वो मैं किस वज़े से डाला गया वो explain करना मुश्किल है बट मुझे ऐसा feel हुआ कि बिलकुल मैं उस moment में बंद गया और बाद में मुझे समझ आया कि जो चीज होनी होती है वो किसी भी तरीके से होती है तो यह होना ही था मेरे साथ टीम के साथ अगर आप match भी देखें जिस तरीके से हम match जीते end में जो situation थी हम लोगों ने एक-एक ball को जिया end में जहां से match पल्टा और हमारे अंदर क्या चल रहा था वो हम explain नहीं कर सकते एक-एक ball में की match यहां जा रहा है वहां जा रहा है एक समय पर उम्मीद छूट चुगी थी उसके बाद हार दिंग ने wicket लिए उसके बाद एक-एक ball करके एक-एक ball करके वो energy फिर बनी तो मुझे खुशी इस बात की कि मैं इतने बड़े दिन में contribute कर पाया टीम के लिए एक मुश्किल समय के बाद और वो पूरा दिन जैसे गया हमारा और इस तरीके से हम जीते जैसे मैंने बुला वो मैं कभी नह पाऊंगा अपनी जिन्दिन की में तो मुझे बस खुशी थी कि मैं टीम को उस जगह तक ले जा पाया जहां से हम मैच को जीतने की कोशिश कर सकते हैं